हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी रेसिपी जिसे हर कोई पसंद करता है और सबका बनाने का तरीका जो है वो अलग होता है। आज मैं अपना तरीका शेयर कर रही हूँ chana masala बनाने का, तो आप इस तरीके से एक बार बनाकर ट्राई कीजिएगा। मुझे पूरा उम्मीद है आपको ये रेसिपी जो है बहुत ही पसंद आएगी। बहुत ही चटपटे और बहुत ही टेस्टी बनते हैं, तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो चटपटे और टेस्टी chana masala बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे kala chana लिया है एक कप, जिसे मैंने छः से सात घंटे पहले भीगने के लिए रख दिया था। ये काफ़ी अच्छे से फूल गया है, तो इसे आप छः से सात घंटे के लिए भिगो लें और इसका हम सारा पानी जो है वो निकाल देंगे और दो से तीन बार इसे वॉश कर लेंगे। उसके बाद हम प्रेशर कुकर ले लेंगे और ये सारा चना जो है हम प्रेशर कुकर में ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ पे एक कप चना लिया है, आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से ले सकते हैं। इसमें हम पानी ऐड करेंगे, तो जो नॉर्मल ग्लास होता है उस ग्लास से मैंने यहाँ पे दो ग्लास पानी डाल दिया है और साथ में डालेंगे हम नमक और थोड़ा सा इसमें हम हल्दी ऐड कर देंगे। हल्दी डालने से हमारे चने का कलर जो है बहुत ही अच्छा आएगा, इसलिए मैंने थोड़ा सा हल्दी डाल दिया है। और चम्मच से इसे मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, प्रेशर कुकर का लीड जो है वो बंद कर लेंगे। फ्लेम को मैंने यहाँ पे मीडियम में रखा है। मीडियम फ्लेम में इसे हम पाँच से छः विसल लगा लेंगे, जिससे हमारे चने जो है काफ़ी अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। उसके बाद इसका प्रेशर जो है निकल जाएगा। उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पे लगभग जो है पाँच से छः विसल लग चुका है। अभी ये ठंडा नहीं हुआ है, इसका प्रेशर हम निकलने देंगे। उसके बाद इसे चेक कर लेंगे। तो इसे हम रख देते हैं साइड पे और अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो अब हम कढ़ाई या फिर पैन ले लेंगे, इसमें हम डालेंगे ऑयल। तो यहाँ पे लगभग दो चम्मच ऑयल मैं ऐड कर रही हूँ। ऑयल जो है वो अपने हिसाब से ले लीजिएगा। ऑयल गर्म होते ही इसमें डाल दूँगी मैं ज़ीरा आधा छोटा चम्मच और साथ में हम हींग ऐड कर लेंगे और इन्हें हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ज़ीरा हींग को हल्का सा फ्राई करेंगे। फ्लेम को मीडियम में रखा है मैंने। उसके बाद इसमें डालेंगे हम प्याज और साथ में हरी मिर्च। दो हरी मिर्च लिया है मैंने, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। और प्याज मैंने यहाँ पे लिया है एक बड़े साइज़ का, जिसे मैंने पतले स्लाइसेस में काट लिया है। प्याज को यहाँ पे ज़्यादा बारीक काटने की ज़रूरत नहीं है, बस इस तरीके से आप काट लीजिएगा। और प्याज को हमें हल्का सॉफ्ट होने तक पका लेना है। आप देख सकते हैं प्याज हल्का सा सॉफ्ट हो गया है और हल्का ब्राउन सा कलर दिख रहा होगा, लाइट ब्राउन। तो बस प्याज को इतना ही पकाना है। उसके बाद इसमें हम डाल देंगे अदरक लहसुन। अदरक लहसुन को मैंने क्रश करके लिया है एक चम्मच। आप यहाँ पे फ्रेश अदरक लहसुन को क्रश कर लीजिएगा, इससे बहुत अच्छा टेस्ट और फ्लेवर मिलता है। और यहाँ पे डालने के बाद, मतलब अदरक लहसुन को डालने के बाद ना इन्हें हल्का सा भूनेंगे, जिससे अदरक लहसुन का जो कच्चा फ्लेवर है वो निकल जाए। तो कुछ देर मैंने यहाँ पे अदरक लहसुन को पका लिया है। आप देख सकते हैं प्याज का कलर भी चेंज हो गया है। तो अब इसमें मसाले डालेंगे। तो कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच, और हल्दी ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया का पाउडर और इसमें जाएगा चाट मसाला आधा छोटा चम्मच। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं हो तो आप इसके जगह पे आमचूर का पाउडर डाल सकते हैं। मसाले डालते वक्त फ्लेम को आप यहाँ पे लो में कर दीजिएगा ताकि मसाले जो है वो जले नहीं। और अब इसमें हम ऐड करेंगे एक स्पेशल चीज़ जिससे हमारे चने का मसाला का टेस्ट जो है वो बहुत ही अच्छा आएगा। तो यहाँ पे एक चम्मच जो नॉर्मल खाने के चम्मच होते हैं उसी चम्मच से हमने यहाँ पे एक चम्मच बेसन डाल दिया है। बेसन से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा और हमारे जो चना है ना मसालों से एकदम लिपटे हुए होंगे, बहुत ही टेस्टी बनता है। तो आप जब भी chana masala बनाए ना तो उसमें आप एक चम्मच बेसन ज़रूर ऐड कर ले। बेसन को थोड़ा सा भून ले, उसके बाद यहाँ पे हम चना ऐड करेंगे। जो चना हमने बॉईल करके रखा हुआ था उसे हम छान करके ऐड करेंगे। पानी का यूज़ हमें यहाँ पे नहीं करना है। तो सारा चना मैंने इसमें डाल दिया है। उसके बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को आप यहाँ पे लो में रखिएगा, ध्यान रहे फ्लेम लो में रहे ताकि जो है मसाले और चने जो है वो जलेंगे नहीं। और इसे कुछ देर के लिए मिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक जो है वो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा और ध्यान रहे नमक हमने चने बॉईल करते वक्त भी डाला था तो उसके हिसाब से यहाँ पे आप नमक ऐड कर लीजिएगा। तो आधा छोटा चम्मच नमक डाल दिया है मैंने, अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद हमें फ्लेम को लो में कर देना है और लो फ्लेम में पाँच से छः मिनट के लिए चने को ढक कर के पकाना है, जिससे चने के अंदर तक मसालों का फ्लेवर जाए। तो यहाँ पे मैंने कवर कर दिया है। तो यहाँ पे चने को पकते हुए लगभग पाँच से छः मिनट हो गया है। फ्लेम को मैंने लो में रखा था, लो फ्लेम पे मैंने इसे कवर कर दिया था ताकि मसाले जो है ना वो नीचे से लगे नहीं। पानी वगैरह इसमें बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है, बस इसी तरीके से इसे ढक करके पका लेना है लो फ्लेम पे। उसके बाद यहाँ पे हमें खूब अच्छे से इसे भुनना है। मसालों को यहाँ पे जितने अच्छे से भूनेंगे हमारे चने मसाला का टेस्ट जो है वो उतना ही अच्छा आएगा। तो कुछ देर के लिए मैंने भून लिया है। लास्ट में हम यहाँ पे बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से आप chana masala घर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मुझे पूरा उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। और इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक चम्मच बेसन भी ऐड किया है मसालों के साथ में। तो आप इस तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए बहुत ही टेस्टी लग रहा है ना। और जब आप इसे बनाएंगे ना तो यकीन मानिए सभी कोई उंगलियां चाट करके खाएंगे, इतना ज़्यादा ये टेस्टी बनता है। इसे आप रोटी के साथ में टिफ़िन या फिर लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या फिर इसे आप स्टार्टर्स में भी खा सकते हैं। तो बनाकर ट्राई कीजिए और फिर अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिएगा। रेसिपी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करके और अपने फैमिली फ्रेंड में शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।